हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Poetry 2010 की मूवी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये मूवी एक ग्रैंड मदर के बारे में है जो Poetry करना चाहती है, पर उसके फैमिली में जो क्राइम होता है उससे वो भाग नहीं सकती। एक ज़बरदस्त स्टेटमेंट के साथ ये मूवी एग्जीक्यूट होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है और हमें एक नदी दिखाई गई है। नदी के किनारे पे कुछ बच्चे खेल रहे होते हैं। वो जब नदी में देखते हैं तो वहाँ एक लड़की की बॉडी तैर रही होती है। इसके बाद नेक्स्ट सीन में हमें जो ग्रैंड मदर है वो दिखाई गई है। हमारे मेन कैरेक्टर का नाम मिया है। ये हॉस्पिटल में बैठी हुई होती है। ये डॉक्टर के पास आती है तो इसकी शिकायत होती है कि इसका हाथ दुख रहा है। डॉक्टर से बात करते करते उसे एक शब्द याद नहीं आता। डॉक्टर इसके लिए कंसर्न हो जाता है कि अगर इसे कोई भी वर्ड याद नहीं आ रहा होगा तो ये बड़ी बीमारी हो सकती है। उसके लिए टेस्ट वगैरह वो मंगवाता है। मिया के आर्म के लिए डॉक्टर कहते हैं कि थोड़ी एक्सरसाइज करनी चाहिए। हॉस्पिटल से मिया जब बाहर आती है वहाँ एक औरत रो रही होती है। नदी में जो लड़की मिली थी ये उसकी ही मदर है। ये लड़की और मिया का ग्रैंडसन ये दोनों एक ही स्कूल में पढ़ते थे। मिया को अब ये पता चल जाता है। मिया हॉस्पिटल से निकल के अपने जॉब पर आ जाती है। एक बहुत ही बूढ़ा आदमी होता है जिसकी केयर वो रखती है। इसे वो नहलाती है, इसके सब वो काम कर कर वहाँ से जाती हुई हमें दिखती है। जाते जाते इस आदमी को बता कर जाती है तो यह आदमी उसे रोकने वाला होता है, पर वो कहती है कि बहुत सारे काम मैंने आज कर लिए हैं। ये बूढ़ा आदमी फिर उसे पास बुलाता है, उसे एज अ बोनस बहुत सारे पैसे देता है। मिया जहाँ काम करती है उसके नीचे ही ग्रोसरी शॉप होता है। ये जो ग्रोसरी शॉप है ये इस ओल्ड मैन की डॉटर इन लॉ चलाती है। मिया डॉटर इन लॉ से कहती है कि ओल्ड मैन ने मुझे बहुत सारा बोनस दिया है। डॉटर इन लॉ कहती है कि तुम्हें वो बहुत ही पसंद करता होगा, वरना वो किसी को भी पैसे नहीं देता। मिया जब घर पर आती है बहुत जोर से गाना चल रहा होता है। गाना चलाकर उसका ग्रैंडसन सोया हुआ होता है। कुछ गलत है ऐसा मिया को लगता है और उससे पूछती है, पर वो कुछ भी नहीं बताता। मिया के ग्रैंडसन का नाम जोंग है। जब रात होती है तो जोंग खाना खा रहा होता है। तभी मिया उससे पूछती है, मैं तुम्हें बहुत सारे कॉल लगाए थे, तुमने क्यों नहीं उठाए थे? जोंग कहता है कि मेरा मोबाइल ख़राब है। मिया उससे पूछती है कि आज जो लड़की मर गई थी वो तुम्हारे क्लासरूम में है, तुम उसे जानते होगे। जोंग कहता है वो मेरे क्लासरूम में थी पर मुझे उसका नाम भी नहीं पता था। मिया को एक्सरसाइज की ज़रूरत है, इसलिए मिया और जोंग ये दोनों रात में बैडमिंटन खेलते हैं। जोंग को अपने फ्रेंड्स का कॉल आ जाता है और रात में ही अपने फ्रेंड के साथ ही निकल जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं मिया जो होती है ये कल्चरल सेंटर में आती है। इसे Poetry का क्लास करना होता है। जब वहाँ पहुँचती है वहाँ की सेक्रेटरी कहती है कि हमने पूरी एडमिशन फिल कर ली है। मिया कहती है कि और कुछ नहीं हो सकता, उसे ये करना ही होता है, तो इसलिए अब ये इस क्लास को ज्वाइन कर लेती है। मिया क्लास में बैठती है। Poetry सिखाने वाला प्रोफेसर जो होता है उसके हाथ में एप्पल होता है। वो सबसे कहता है कि आपने कितनी बार एप्पल देखा होगा लाइफ में, पर कभी भी आपने रियली एप्पल नहीं देखा है। जब आप एप्पल देखोगे उसकी बारीकियाँ आप देखोगे, उस पर जैसा लाइट आ रहा है, उस पर जो फ्रिकल्स है, बहुत सारी चीज़ें आपको दिख जाएगी। इस तरह से आपने कभी भी एप्पल को नहीं देखा होगा। वो उन सब को फिर एक्सरसाइज देता है, उन सब को एक्चुअल में चीज़ें जो होती है वो देख कर आनी होती है।
प्रोफेसर कहता है, जब भी तुम चीज़ों को सही तरीके से देखोगे तो Poetry अपने आप आ जाएगी। मिया घर पर आती है और यही एक्सरसाइज करने लग जाती है। थोड़ी देर में उसका ग्रैंडसन आता है और अपने बहुत सारे फ्रेंड्स को लेकर आता है। यहाँ उनकी एक सीक्रेट मीटिंग चल रही होती है। नेक्स्ट दिन मिया वरांडे पर बैठती है और पेड़ को देखती है। पेड़ को वो पहली बार देख रही है, इस तरह देख रही होती है। उसे फिर एक कॉल आता है। जॉन के फ्रेंड के पेरेंट का ये कॉल होता है। मिया कहती है, मेरी Poetry क्लास है, ये ख़त्म कर कर हम मिल सकते हैं। जब Poetry क्लास ख़त्म हो जाती है तब तो पेरेंट वहाँ आया हुआ होता है। ये पेरेंट फिर मिया से पूछता है, क्या तुम Poetry कर रही हो? मिया कहती है कि मैं सिर्फ क्लासेस वगैरह ले रही हूँ। वो फिर कहती है कि मैं हमेशा से Poetry करना चाहती थी। मेरी बेटी थी, वो भी मुझे कहा करती थी कि तुम्हें Poetry सीखनी चाहिए। मुझे कभी वक्त ही नहीं मिला। जब वो छोटी थी उसके टीचर ने भी उसे इंस्पायर किया था, पर अब पचास साल बाद जब उसने Poetry क्लास का पोस्टर देखा तो अब उसे इसे परस्यू करना था। ये पेरेंट फिर मिया को एक होटल में लेकर आता है। यहाँ और भी चार लोग होते हैं। ये जो बात करना चाह रहे हैं ये बियर वगैरह मंगा कर पोस्टपोन कर रहे होते हैं। तो इनमें से एक बोलता है कि हमें जल्द से जल्द इस पर बात करनी चाहिए। फिर जो मैटर है ये सबको समझाते हैं। जो लड़की रिवर में मिली थी उसने सुसाइड कर ली थी। इसने सुसाइड छह लड़कों की वजह से की थी। वो सब मिलकर इसका बहुत सालों से रेप कर रहे थे। अब वो सहन नहीं कर पाई, इसलिए उसने सुसाइड कर ली थी। ये पेरेंट कहता है ये जो छह लड़के थे इन्होंने कन्फेशन कर लिया है, और ये जो छह लड़के होते हैं ये इन पेरेंट्स के ही सन होते हैं, यानी कि मिया का ग्रैंडसन जॉन्ग भी इसमें शामिल था। पिछले सीन में हमने देखा था कि जॉन अपने फ्रेंड के साथ मीटिंग कर रहा है। ये वही प्रॉब्लम वो फेस कर रहा है। ये पेरेंट फिर बोलता है कि इतना ज़्यादा मैटर हमें बढ़ने नहीं देना चाहिए। पुलिस और लड़की की जो मदर है इनसे हमारी बातचीत बहुत ही सही चल रही है। हम पैसे देकर ये सेटलमेंट कर सकते हैं। ये सब बात वो कर रहे होते हैं तो ये मिया वहाँ से चली जाती है। बाहर जाकर लाल फूल होता है जिसे वो देखने लग जाती है। ये पेरेंट फिर उसके पास आता है। मिया कहती है ये जो लाल फूल है यह बर्ड रिप्रेजेंट करते हैं और ये जो फूल होता है ये शील्ड की तरह होता है। ये भी उसे कहती है। इसका मतलब है ये जो हुआ है गलत हुआ है, पर इन सब को ये शील्ड कर रहे हैं। रात में जब वो घर आती है तब जोंग वहाँ होता है। जो सब चीज़ें हुई है जोंग को इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा। मिया भी उसे कुछ भी बोल नहीं रही। तब जॉन स्कूल के लिए बाहर निकल जाता है तो मिया उसके रूम में आती है। उसका म्यूजिक चल रहा होता है, उसे बंद करना होता है तो ये बंद नहीं कर पाती, बहुत ही डिस्टर्ब हो जाती है। इसकी चीज़ें भी वो ढूंढती है कि उसे कुछ ना कुछ तो मिल जाए। मिया को फिर से पेरेंट्स का कॉल आता है और इनकी मीटिंग हो रही होती है। ये सब डिसाइड करते हैं कि सबने मिलकर थर्टी मिलियन वॉन दे दी है तो ये मदर कुछ भी नहीं करेगी, ये सही सेटलमेंट अमाउंट होगा, इस पर ये सब एग्री करते हैं। मिया घर जाते वक्त चर्च में जाती है। चर्च में जाने के बाद उसे कुछ स्कूल गर्ल्स दिखती है। वो मिया को नोटिस करती है। मिया को लगता है कि ये जॉन्ग को जानती है और मुझे भी पहचानती है। उसे गिल्टी महसूस होता है और वहाँ से वो चली जाती है। फिर वो अपने जॉब पे हमें दिखाई गई है। ओल्ड मैन का वो ख्याल रखती है, उसे नहलाती है और सब काम उसका कर देती है। ये जो ओल्ड मैन होता है उसे पूछता है कि आज क्या हुआ है, तू स्माइल नहीं कर रही।
मिया जो होती है, ये हमेशा बातें करती रहती है और इसका नेचर बहुत ही अच्छा होता है। मिया कहती है कि मुझे लोग कहते थे कि मुझे ज़्यादा स्माइल नहीं करना चाहिए, वरना आदमियों को गलत सिग्नल जा सकता है। ये कहकर वह बात टाल देती है। ये ओल्ड मैन भी इस पर हंसने लग जाता है। मिया फिर ओल्ड मैन के घर पर ही शावर लेने लग जाती है। शावर में वो रोने लगती है। ये उसके साथ जो भी हो रहा है, इसलिए उसे बहुत बुरा लग रहा है। ओल्ड मैन भी ये पहचान लेता है और बाहर ही आवाज़ सुन रहा होता है। मिया जब घर पर आती है तो जोंग टीवी देख रहा होता है। वो सब मेस करता है और अपने रूम में चला जाता है। मिया उसे फिर से वापस बुलाती है। मिया उसे कहती है, जो भी गंदगी तुमने की है, ये तुम्हें ही साफ करनी है। ये सब साफ कर कर वो अपने रूम में चला जाता है। मिया से रहा नहीं जाता। वो जोंग के रूम में जाती है और उसे पूछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया है, मुझे जवाब दो। जोंग ब्लैंकेट पहन लेता है और मिया ये ब्लैंकेट उससे निकाल नहीं पाती। नेक्स्ट दिन ब्रेकफास्ट में ज़रा ऑकवर्डनेस होता है। जोंग अच्छे से नहीं खाता तो मिया उसे कहती है कि मुझे एक ही वर्ल्ड में चीज़ अच्छी लगती है, तुम्हारे मुंह में फूड, तो तुम्हें सब कुछ ये ख़त्म करना है। इसके बाद नेक्स्ट दिन में जोंग के स्कूल में मिया हमें दिखती है। अपने Poetry के लिए ही इंस्पिरेशन वो ढूंढ रही है। जो लड़की मर चुकी है वो इस स्कूल में थी, वो कहाँ कहाँ जाकर आई होगी, ये सब वो देखकर वंडर करती है। सिटी में एक जगह पर Poetry रीडिंग चल रही होती है। मिया वहाँ जाती है। वहाँ जाने पर बहुत सारी Poetry वो सुनती है। वहाँ एक यंग लेडी होती है जिसके पास मिया जाती है। उसे कहती है कि तुम बहुत ही अच्छे से Poetry करती हो, पर तुम ही पहले Poetry नहीं कर पाती थी। मिया की तरह ही होती है। मिया उससे पूछती है कैसे तुम अब Poetry कर सकती हो। वो औरत उससे कहती है कि Poetry करना ये एक फ्लो की तरह होता है, जब इंस्पिरेशन आती है तब सब कविता बाहर आ जाती है। मिया कहती है कि मैंने भी बहुत ट्राई किया था। तो ये औरत कहती है कि तुम्हें ट्राई नहीं करना है, जो फीलिंग्स होती है ये Poetry में तुम्हें उतारनी है। जो तुम फील कर रहे हो ये सबसे ज़्यादा ऑनेस्टली तुम्हें अपने Poetry में डाल देना है। मिया फिर से ओल्ड मैन के पास आती है। इस ओल्ड मैन ने आज उसे पिल्स लाने के लिए बोला होता है। मिया ये पिल्स लेकर आती है, ओल्ड मैन ये ले लेता है। मिया जब इसको बात दे रही होती है तो इसका इरेक्शन हो जाता है। मिया ये देखकर चिढ़ जाती है। वो कहती है कि जो पिल्स थी वो किसके लिए थी। ये ओल्ड मैन कहता है कि मेरी लास्ट विश है, मुझे आदमी की तरह महसूस कर कर मरना है। मिया कहती है कि अब अपने आप का ख्याल तुम खुद ही रखो, अब वो वहाँ फिर से नहीं आने वाली। मिया को डॉक्टर ने उसके रिजल्ट के लिए बुलवाया होता है। वह उसे पता चलता है कि उसे अल्जाइमर है। थोड़े दिनों बाद वो सब कुछ भूलने लग जाएगी। वह डॉक्टर के पास फूल होते हैं। वो कहती है ये जो फूल है ये पेन सिम्बोलाइज करते हैं। मिया जो भी सब एक्सपीरियंस कर रही होती है यही उसे वर्ल्ड में दिखता है। वो अपने नोटबुक में लिखती है। जैसे टाइम पास होता है वैसे फ्लावर्स भी फेड होते जाते हैं। मिया फिर उस पेरेंट के पास आती है। उसे कहती है कि जो भी सब पैसे हमें उस मदर को देने हैं उतने पैसे मेरे पास नहीं है, क्या तुम मुझे लोन दे सकते हो? ये पेरेंट उसे मना कर देता है। नेक्स्ट डे मिया Poetry क्लास में जाती है। Poetry क्लास में सब लोगों के जो ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस है वो ये जता रहे होते हैं। मिया का जब टर्न आता है तो वो कहती है कि मेरी बड़ी सिस्टर थी, जब भी मैं छोटी थी तो मुझे पुकारती थी और मेरे हेयर्स को अच्छे से करती थी। ये वो कोम करती थी। जब भी वो मुझे पुकारती थी, उस पुकार में प्यार था। वो जब मेरे बाल सहलाती थी तो मुझे बहुत ही ब्यूटीफुल लगता था। वो मुझसे बहुत ही प्यार करती थी। मियाँ घर जाते वक्त रिवर के पास आती है, जहाँ इस लड़की ने सुसाइड की थी, उस स्पॉट पर वो आ जाती है। यहाँ एक रॉक पर बैठती है और वही सोचने लग जाती है। वो जो फील कर रही है, ये Poetry में उतार नहीं पा रही। वहाँ फिर बारिश आ जाती है। वो बस लेकर जो ओल्ड मैन था जिसके पास वो फिर से जाने नहीं वाली थी, वो वहाँ आ जाती है। उसने अभी अभी कहा था कि उसे फिर से ब्यूटीफुल महसूस करना है। ओल्ड मैन के पास आकर उसे पिल्स देती है। ये दोनों फिर इंटीमेट हो चुके हैं, ये हमें दिखता है। मिया जब घर पर आती है, वहाँ एक रिपोर्टर आया हुआ होता है। ये जो रिपोर्ट होता है, इसे सेटलमेंट के बारे में जो भी सब हो रहा है, इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता। पर इसका गेस होता है तो मिया से बात करने लग जाता है। मिया उसे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देती है, पर उसे फिर रियलाइज़ होता है कि इसे सचमुच में कुछ भी पता नहीं होगा। ये मुझसे सिर्फ इन्फॉर्मेशन निकलवा लेगा, इसलिए उसे वो दूर भागती है। रिपोर्टर को जो भी सब इन्फॉर्मेशन मिया ने दी थी, इसकी वजह से अब पेरेंट्स पर ज़्यादा ही प्रेशर बढ़ चुका है। पेरेंट्स ने मिया को बुलाया था। मिया को वो सब कहते हैं कि जो मदर है उसके पास तुम जाओ, उसे कहो कि उसे कितने पैसे हम देने वाले हैं। तुम औरत हो तो तुम औरत से अच्छी तरीके से बात कर सकते हो। तुम जो भी अब सब कहोगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। जॉन के क्लासमेट का पेरेंट होता है, अब मिया को जिस लड़की की फैमिली थी उसके पास वो लेकर आता है। मिया वहाँ पहुँचती है, घर पर जाती है, पर वहाँ कोई भी नहीं होता। उस लड़की की फ़ोटो वो देखती है। नेबर मिया को कहती है कि घर पर कोई नहीं है। लड़की की मदर जो है वो फील्ड पर गई है, वो शाम तक आएगी। मिया कहती है मैं फील्ड में जा सकती हूँ। अब उसे लोकेशन मिल चुकी है, तब वे खेतों में जा रही होती है। जाते जाते एक बड़ा सा पेड़ उसे दिखता है और यहाँ बहुत ही स्वीट फल होते हैं। ये ज़मीन पर पड़े होते हैं। ये इसे खाती है और इसे बहुत ही स्वीट लगते हैं। ये मदर के पास आती है, उसे कहती है कि आज मैंने एप्रिकॉट खाए और ये झाड़ से नीचे गिर चुके थे। एक नई लाइफ की तलाश में और कुछ ब्यूटीफुल बनने के लिए ये ज़मीन पर पड़े हुए थे। मिया फिर मदर से कहती है कि ये साल क्रॉप्स के लिए तो बहुत ही अच्छा होगा, इतना अच्छा सनलाइट आ रहा है। मदर कहती है कि अब अच्छा क्रॉप आएगा पर बहुत ही ज़्यादा सप्लाई भी हो जाएगा, इसलिए ज़्यादा पैसे उन्हें नहीं मिलने वाले। मिया कहती है कि मुझे यहाँ रहना कितना अच्छा लगेगा। मदर कहती है कि एक्चुअल में जब तुम यहाँ रहोगे तो ये बहुत ही डिफिकल्ट होता है। मिया जिस ब्यूटीफुल लाइफ के बारे में बात करती है ये इस मदर की नहीं है, वो रियलिटी में जी रही है। पेड़ से फल गिरा तो ये उसका पर्पज़ है, ऐसा उसे लग रहा है, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। जो मदर की लाइफ है ये डिफ़िकल्ट है, ये रियल है। मिया उससे कुछ भी बात नहीं करती और वहाँ से चली जाती है। पेरेंट्स को भी कहती है कि मैं उसकी मदर से मिल नहीं पाई। मिया फिर से Poetry रीडिंग में आती है। वहाँ एक पुलिस ऑफिसर होता है जो लोगों को हंसाता है, Poetry करता है। इसकी Poetry इतनी ब्यूटीफुल नहीं होती है और ये जनरली डर्टी भी होती है। मिया की वहाँ जो फ्रेंड होती है उससे कहती है कि Poetry के मीनिंग ही यही है कि ये ब्यूटीफुल हो, पर इस आदमी की जो Poetry है ये उतनी अच्छी नहीं है, इसी से प्रॉब्लम होता है। ये सब फिर डिनर करते हैं। इस डिनर में पुलिस ऑफिसर को मिया की फ्रेंड बुलाती है।
जो मियाँ ने कहा था, वो सब कहती है। पुलिस ऑफिसर उसे अपोलोजाइज करता है। पुलिस ऑफिसर कहता है कि मुझे इतना सब कुछ इसके बारे में नहीं पता। इस Poetry क्लास में मियाँ का जो टीचर होता है, उसे भी इनवाइट किया होता है। वो यहाँ और एक पोएट को लेकर आता है। जब ये सब डिनर करने के लिए बैठते हैं तो मियाँ अपने टीचर से कहती है कि आपने मुझे बताया था कि Poetry उड़नी चाहिए, पर ऐसा मेरे साथ नहीं हो पा रहा। मियाँ के टीचर के साथ और एक पोएट जो आया हुआ होता है, ये दर्द में होता है, ये बहुत ही ड्रंक होता है और इसको इस पर बिलीव नहीं हो पाता। वो ये बिलीव नहीं करता कि Poetry फ्लाई करती है। इंस्पिरेशन आ गई और आपने सब कुछ लिख डाला, ऐसा कभी भी नहीं होता। ये इस पोएट का पर्सपेक्टिव होता है। हर पोएट अलग अलग होता है और सबकी प्रोसेस अलग अलग होती है। इस क्लास के बाहर मियाँ होती है और वो रो रही होती है। पुलिस ऑफिसर उसके पास आता है, उसे पूछता है कि क्या कुछ प्रॉब्लम है। नेक्स्ट डे मियाँ ने जो लड़की ने सुसाइड कर ली थी, उसकी फ़ोटो अपने पास लाई हुई होती है और वो लंच टेबल पर रख देती है। योंग वहाँ आता है, इस फोटो को देखता है पर उस पर ज़्यादा कुछ रिएक्ट नहीं करता, अपने आप टीवी देखने लग जाता है। योंग फिर नीचे छोटी लड़कियों के साथ खेल रहा है, यह हमें दिखता है। जो भी सब उसने किया है इससे उसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहा है। ऐसा सब कुछ मियाँ देख रही होती है। अब जो मदर थी उसके साथ सब पेरेंट्स की मीटिंग चल रही होती है। ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं, ये वो जताते नहीं। मियाँ वहाँ से बाहर चली जाती है। एक पेरेंट उठता है, उसे पूछता है कि तुम कहाँ जा रही हो। मियाँ कहती है कि मैं पैसे नहीं दे पाऊंगी। ये पेरेंट कहता है तुम्हें पैसे देने ही पड़ेंगे, अगर तुमने पैसे नहीं दिए तो ये सेटलमेंट नहीं हो पाएगा, ये बहुत ही बुरा हो सकता है। मियाँ को पैसे देने ही पड़ेंगे। मियाँ फिर हमें दिखती है ओल्ड मैन के पास वो आ जाती है। उससे कहती है कि मुझे फाइव मिलियन यॉन चाहिए। ये ओल्ड मैन उसे पूछता है किसके लिए चाहिए, ये उसे कुछ भी बता नहीं रही होती है। वो कहता है कि क्या मैं तुम्हें ऐसे ही दे दूँ। मियाँ फिर उसे ब्लैकमेल करती है। वो कहती है कि जो भी हमारे साथ हुआ था वो तुम्हारे फैमिली को मैं बता सकती हूँ। ओल्ड मैन उसे पूछता है क्या तुम मुझे ब्लैकमेल कर रही हो। ओल्ड मैन के पास कुछ ऑप्शन भी नहीं होता, इसलिए वो सब पैसे उसे दे देता है। मियाँ ये सब पैसे पेरेंट को जाकर दे देती है। घर आते आते योंग उसे गेमिंग पार्लर में दिखता है। उसे वहाँ से वो निकालती है और एक रेस्टोरेंट में लेकर आती है। उसे उसका जो फेवरेट पिज़्ज़ा होता है वो वो खिलाती है। वो फिर योंग को कहती है कि कल तुम्हारी मदर आने वाली है, उसने बहुत दिनों से तुम्हें नहीं देखा है, इसलिए उसे तुम्हें देखना चाहिए, इसलिए मैंने उसे बुला लिया है। जब ये दोनों घर पर आते हैं, योंग के जो नेल्स होते हैं ये बढ़ चुके होते हैं, ये सब वो काट देती है। योंग को फिर वो कहती है कि तुम अच्छे से आप बात ले लेना, जब तुम अपनी बॉडी क्लीन रखोगे तभी तुम्हारा माइंड भी क्लीन रह सकता है। रात में ये दोनों बैडमिंटन खेल रहे होते हैं तो मियाँ का पुलिस फ्रेंड यहाँ आ जाता है। योंग को अरेस्ट कर कर वो लेकर जाते हैं। मियाँ उसके फ्रेंड के साथ ही बैडमिंटन खेलने लग जाती है। इसका मतलब है यांग को उसने ही अरेस्ट करवाया था। योंग जेल में जाने से पहले उसे एक मैसेज वो देकर गई है।
उसकी जो बॉडी है, उसे वो फर्स्टली क्लीन करने है, उसके बाद ही वो अपना माइंड क्लीन कर पाएगा। उसे अपना माइंड क्लियर करना है और ये एक प्रोसेस है, ये उसे कहकर जाती है। रात में एक Poetry लिखती है, दूसरे दिन Poetry क्लास होता है, यहाँ मिया नहीं आती। उसके टीचर को उसने जो Poetry लिखी होती है वो देखकर वो चली जाती है। मिया की डॉटर घर पर आती है तो मिया उसे कहीं भी नहीं दिखती है। जो मिया ने Poetry की थी वो हमें अब पढ़कर सुनाई जाती है। इसमें लिखा होता है कि दिन भर आकाश में फ्रीडम के साथ बर्ड्स घूमते हैं, जब वो फिर से फॉरेस्ट में आते हैं क्या वो तभी भी सिंग कर रहे होते हैं? इसमें लिखा होता है जो कन्फेशन मैं करना चाहती हूँ क्या वो मैं कर सकती हूँ? अभी गुड बाय कहने का टाइम आ चुका है। जो प्रॉमिसेस कभी भी ख़त्म नहीं होते, जो प्यार कभी मुकम्मल नहीं होता, जिस तरह से शैडोज मिट जाती है, इसी तरह से अलविदा लेने का आज टाइम है। ये लेटर जब चल रहा होता है तब जिस लड़की ने सुसाइड कर ली थी वो लड़की हमें दिखाई गई है। वो स्कूल में है, ब्रिज पर जा रही है जहाँ उसने सुसाइड की थी, यह हमें दिखाया जाता है। ये जो सब फीलिंग्स है ये इस लड़की की और मिया की सेम है, ये हमें दिखाया जाता है। ये लेटर फिर आगे बढ़ता है। इस लेटर में लिखा होता है कि मैं सबके लिए प्रे कर रही हूँ। आप सबको पता होगा कि मैं आप सबसे कितना प्यार करती थी। मैं आप सबको दुआएं देती हूँ और मैं ड्रीम करना स्टार्ट करती हूँ। अब मैं सोने जा रही हूँ पर मैं फिर से लाइट में उठूंगी। ये जो सब कविता है ये हेवन के बारे में है। अब हमें ब्रिज दिखता है जिस पर लड़की है और अब ये कूदने वाली है। मिया ने भी इस ब्रिज से ही छलांग लगाकर सुसाइड कर ली है। मिया जो है ये हेवन पर बिलीव कर रही है। उसका जो अंत है उसमें वो हेवन में चली गई है, ये वो बिलीव करती है। लड़की ने सुसाइड कर ली थी पर ये बदल नहीं सकती। ये लड़की एक अच्छी जगह पर है, यही वो होप कर सकती है। इस लड़की के लिए जो भी सब करना था तो मिया ने वो कर डाला है। इस लड़की को जस्टिस मिलना चाहिए तो अपने ग्रैंडसन को ही जेल में उसने डाल दिया है। लड़की की मदर को उसके फाइनेंशियल सिचुएशन के लिए बहुत सारे पैसे मिलने चाहिए थे, ये भी उसने इंश्योर किया और उसने वो पैसे उसे दे दिए हैं। हमें लग सकता है कि इसने सुसाइड क्यों की, पर इसका जो भी सब उसे करना था वो एक कर चुकी है। इसके ग्रैंडसन का एजुकेशन चल रहा था, इसकी वजह से उसके साथ वो रह रही थी। ये अब ख़त्म हो चुका है। इसका ग्रैंडसन अब जेल में चला जाएगा और इसका अब कुछ पॉइंट नहीं रहा। वो एक Poetry करना चाहती थी, लास्ट में कर कर वो चली गई है। मिया को अल्जाइमर है और वो सब कुछ अब भूलने लग जाएगी। जिस तरह से उसका नेचर है वो फ्री है, लोगों से वो बात करती है वो कर नहीं पाएगी। अब उसके इस वर्ल्ड में सब कुछ काम खत्म हो चुके हैं तो उसने अब सुसाइड कर लिया है। पर वो होपफुल है कि वो हेवन में जाएगी। कोई इसके लिए ज़्यादा दुखी ना हो, इसलिए वो सबको बता कर जाती है कि वो जा रही है, अपनी मर्ज़ी से जा रही है और सबके लिए वो दुआ कर कर जाती है। यही मूवी ख़त्म हो जाती है। लास्ट में मिया को जो भी सब सही लगा उसने वो कर डाला। मरते वक्त उसे जो पीस चाहिए था उसने खुद से बना लिया। लड़की जो है वो एक अच्छे प्लेस में होगी या अपने मन में उसने डाल लिया है जिससे वो शांति से मर सकती है। बहुत ही इम्पैक्टफुल ये मूवी थी। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं बहुत सारी मूवीज़ लेकर आता रहता हूँ, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकॉन भी दबा दीजिए, यानी कि आप सबको बहुत सारी मूवीज़ ही मिलती रहे। हम फिर से मिलेंगे एक नई मूवी के साथ, तब तक के लिए thank you और आप अपने आप का ख्याल रखिए।